Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं वेज पोहा पुलाव। जी हाँ, ये पुलाव बहुत टेस्टी बनता है, वेज पोहा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। और ये टेस्टी सा पोहा किस तरह से बनाते हैं अपने घर पर, आइए देख लेते हैं। तो देखिए, मैंने कढ़ाई रख दी है और दो तीन चम्मच डाल दिए हैं इसमें ऑयल। अब ऑयल हो गया है हल्का सा गर्म, इसमें डालेंगे हम कुछ हरी मिर्च। बीच में मैंने स्लेट कर दिया, यानी कि कट लगा दिया है। इसे थोड़ा सा फ्राई होने देते हैं। साथ में ही डालते हैं कुछ काजू, जो बहुत ही बढ़िया टेस्ट लेकर आते हैं फ्राई होने के बाद, क्योंकि हमें इसे गार्निश करना है। तो गार्निश करने के लिए मैंने हरी मिर्च और काजू को डाल दिया है ऑयल में फ्राई होने के लिए। तो कुछ सेकंड्स के लिए इसे फ्राई करेंगे, ज़्यादा नहीं फ्राई करना। बस हरी मिर्च हो गई है हमारी, निकाल लेते हैं इन्हें। साथ में काजू भी हमारे थोड़े से फ्राई हो गए हैं, इन्हें भी निकाल लेंगे। अब इसी ऑयल में हमें लगाना है बढ़िया सा तड़का। तो तड़का लगाने के लिए हमने क्या करना है, दो चुटकी डाल देंगे हम इसमें हींग, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इससे। साथ में आधा चम्मच मैंने डाल दिया सरसों के दाने। साथ में डालते हैं इसमें कुछ कड़ी पत्ते, जो मैं पहले से ही अच्छी तरह से धो चुकी हूँ, साफ़ कर चुकी हूँ। तो अब डाल देंगे इसमें हम कटा हुआ प्याज। तो दो प्याज हैं, मैंने रफली ही चॉप किए हैं, आप देख ही रहे हैं। तो अच्छी तरह से मिक्स करते हैं इन्हें और अच्छी तरह से फ्राई कर लेते हैं। ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना, बस इसका जब तक कच्चा फ्लेवर ना ख़त्म हो जाए प्याज का, तब तक हम इसे भून लेंगे। आप यकीन मानिए, इस तरह से अगर आप वेज पोहा पुलाव बनाते हैं ना, तो खाने में बहुत टेस्ट आता है और आप इसे बार बार बना के खाने वाले हैं। तो देखिए, मैंने एक चम्मच के करीब डाल दिया इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करते हैं और इसे भी भून लेते हैं ताकि इसका कच्चा फ्लेवर भी बिल्कुल ख़त्म हो जाए। कुछ सेकंड्स इसे और भूनेंगे। तो अब डालते हैं इसमें कटे हुए टमाटर। तो दो टमाटर हैं, रफली ही चॉप किए हैं, आप देख ही रहे हैं। अभी इन्हें भी अच्छी तरह से मिक्स करते हैं और भून लेंगे इसे भी। अब देखिए, हमने टमाटर डाल दिए हैं, तो साथ में ही जाएंगे इसमें कुछ मसाले। तो मसाले भी देख लेते हैं। आधा चम्मच मैंने डाल दिया है लाल मिर्च का पाउडर, यानी कि रेड चिली पाउडर। आधा चम्मच ही डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, यानी कि टर्मरिक पाउडर। टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दिया मैंने इसमें नमक, यानी कि सॉल्ट, और यह है आधा चम्मच कोरिएंडर पाउडर, यानी कि धनिया पाउडर। तो चलिए करते हैं इसे भी अच्छी तरह से मिक्स, थोड़ा सा भून लेते हैं।
और फ्लेम इसकी बिल्कुल हाई है, हाई फ्लेम पर ही मैं अच्छी तरह से भून रही हूँ सभी चीज़ों को। तो अब बारी आती है इसमें ऐड करने की कटी हुई गाजर और कटी हुई शिमला मिर्च की। तो चलिए अच्छी तरह से करते हैं इन्हें भी मिक्स। देखिए वेजीज आप इसमें कोई भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद है। आप इसमें मटर भी डाल सकते हैं, आप इसमें स्वीट कॉर्न्स भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं हरी शिमला मिर्च और गाजर ही इसमें ऐड कर रही हूँ। और अच्छी तरह से देखिए मैंने इसे भून लिया है, दो तीन मिनट लगाकर बहुत अच्छी तरह से पक भी चुकी है। और देखिए मैंने पोहे को अभी अभी जस्ट मैंने इसे अच्छी तरह से दो तीन बारी धो कर रख दिया था जब मैंने तड़का लगाना स्टार्ट किया था, और ये बहुत अच्छी तरह से फूल चुका है। अब डालते हैं इसमें, बस अब ज़्यादा समय नहीं लगेगा इसे। सब्जियां डालने के बाद दो तीन मिनट हमें इसे अच्छी तरह से कवर करके लो फ्लेम पर पकाना है और उसके बाद हमें अच्छी तरह से धुला हुआ पोहा इसमें डाल देना है। तो दो कप के करीब पोहा है, तो बहुत अच्छी तरह से ये फूल चुका है। बस अब अच्छी तरह से मिक्स करेंगे इसे और बस लीजिए पोहा हमारा वेज पोहा पुलाव बिल्कुल तैयार है। चाहे आप इसे वेज पोहा कहें या वेज पोहा पुलाव कहें, जो भी नाम इसको दें, खाने में बहुत टेस्टी लगता है, बहुत ही यम्मी लगता है। तो एक मिनट के लिए मैं इसे और थोड़ा सा पका लूँगी। देखिए मैंने एक मिनट और पका लिया है इसे अच्छी तरह से। अब डालते हैं इसमें खूब सारा हरा धनिया, साथ में ही डाल देंगे इसके ऊपर हरी मिर्च और काजू। देखिए गार्निश के लिए रख दिए हैं मैंने सभी चीज़ें। और देखिए लुक कितना ज़बरदस्त आया है, बहुत ही टेस्टी खिला खिला हमारा वेज पोहा पुलाव बनकर हो गया है तैयार। तो खाने के लिए है बिल्कुल तैयार। तो कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से अच्छी अच्छी वीडियोज़ मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। तो दोस्तों फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।